इस वीडियो में मैं आपको सिखाऊंगी कि प्लाजव पैंड की कटिंग किस तरह की जाती है और उसी किस तरह स्टिच किया जाता है तो उसके लिए हमें सबसे पहले मेजेमेंट की ज़रत है यहां पर हिप का साइज मेरा 40 इंच है टोटल लेंथ हमारी 38 इंच है और मोरी जो ह यहां पर डबल फोल्ड करके इस तरह से एक बार और इसे चौड़ाई में फोल्ड कर लिया हमें जितना घेर चाहिए उसके अकौर्डिंग हम यहां पर घेर के हिसाब से इसे फोल्ड करेंगे आपको नीचे का बॉटम गेरा जो भी आपका जितना भी चाहिए उत्ते इंच के साब से आप फोल्ड कीजिए यहां देखें 40 इंच मेरी टोटल लेंथ है यह डबल है तो दो मीटर फैबरीक है मेरा 40 इंच में वन मीटर होता है और 40 का डबल हमारा जो हो जाएंगा तो यह 2 मीटर का फैबरीक यहां पर मैंने आपको दिखा दिया है अब इस तरह से हम यहा यहां पर मैं 2 इंच का निशान लगा लूँगी सभी तरफ से और एक सीधी लाइन ड्रॉ कर लूँगी सभी तरफ से आप 2-2 इंच की मार्किंग कर ले ताके कहीं कम ज्यादा ना हूँ और इस तरह एक लाइन ड्रॉ कर ले अब देखें यहां पर मुझे जो है टोटल लें मेरी 38 इंच है तो यहां पर मैं 38 का इस तरह से 37 और फिर एक एक इंच नीचे से हम एक्स्ट्रा छोड़ कर 38 इंच पर मार्किंग कर लेंगे एक सीधी लाइन ड्रॉ करेंगे अब वान इंच एक्स्ट्रा हम छोड़ देंगे और जो हमारा तेड़ा फैब्री के नीचे से कम ज्यादा उसको हम अलग कर लेंगे इदे यहां पर वान इंच मैंने एक्स्ट्रा छोड़ा है ताकि इसे हम एजीली फोल्ड कर सकें अब उपर से हमें जो दो इंच हमने उपर एक्स्ट्रा चोड़ा था वहाँ से हम ये नीचे तक के 14 इंच हमारा जो भी आ रहा है उसका हम double करेंगे hip का size हमारा 14 था 14 इंच को हम double करें 20 होता है फिर उसे double करेंगे यानि कि fourth part जो हमारा मिलेंगा 10 इंच hip का जो भी आपका नाप रहे जितना भी रहे आप उसका double fourth part निकाले और उसमें हमारा यहाँ पर 10 इंच मिला है तो 10 को आप 2 प्लस कर लेंगे आपका जो भी hip size हो उसका 4th part निकाले उसमें आप 2 प्लस कर ले ये मैं सभी size के लिए बता रही हूँ double xl के लिए भी मुझे comment आया था कि double xl का plazo का cutting बताए तो same procedure होंगा जहाँ पर थोड़ा बहुत change आएंगा मैं आपको बता दूँगी तो hip का size हमारा जो भी रहा हम उसमें 4th part निकालेंगे और 2 प्लस कर लेंगे तो यहाँ पर मैंने देखी 12 inch पर यहाँ पर marking की अब crouch area भी हमारा same आएंगा जितना हमारा हमने उपर में हिप लिए है सेम उतना ही हम crouch area भी लेंगे यहाँ पर मैंने 12 inch पर marking की है तो crouch area के जो length है हमारी उसके लिए भी मैं 2 inch पर marking करूँगी अब यहाँ पर भी हम ऐसे सीधी line ड्रॉ कर लेंगे और यहाँ से हमारा जो है same 12 inch आए उपर 12 inch है crouch length जो हमारी हो भी 12 inch है और नीचे में भी हमने 12 inch लिया है तीनो ही जगह पर हमें 12 inch लेना है same और यह मैं 40 inch के लिए बता रही हूँ आपको कि यहाँ पर हमें 2.5 inch extra लेना है और इस तरह से curve बनाना है तो double axle size आप जो भी ले तो उसमें आप 3 inch extra ले यहाँ पर मैंने 2.5 लिया आप 3 inch ले अब देखिए यहाँ उपर हमारा total 14.5 वह आता तो same मैं हमारा जो नीचे bottom लिया है उसको भी 14.5 लूँगी और half inch जो हमारा सिलाई में cover हो जाएगा तो हमारा 14 inch हमें लिया आ जाएगा अब हमारे पास यह है scale है इस तरह की leg shape तो इसकी मदद से मैं आप पर एक curve line बना लूँगी इस तरह से अगर आपके पास scale ना हो तो आप इस तरह tape की मदद से CD line भी draw कर सकते हैं अगर आपको घेर और बढ़ाना है जितनी भी दूर तक आपको बढ़ाना है तो आप leg shape की मदद से इस तरह से आगे बढ़ाते जाएंगे और इस तरह आप shape दे सकते हैं तो यह देखिए मेरी line जो है draw हो चुकी है half inch आप नीचे से थोड़ा सा half inch छोड़कर इसे curve line दे दे half inch देना है जादा नहीं देना है तो यहाँ पर हमारी जो है पुरी marking complete हो गई है अब मैं इसे cut करके अलग कर लोगी बहुत ही simple method है यह बहुत आसान तरीका है और यह सिर्फ एक सिलाई में तयार होता है यहनि कि हमारी दोनों साइट सिलाई नहीं आती सिर्फ हमारी एकी साइट सिलाई आएंगी तो यह सबसी easy method है बहुत simple plazo cutting हो जाती है किसी भी size का आप plazo cut करें यही method से करें और अगर आपके small size हो तो आप 1.5 inch ले medium हो तो आप 2.5 inch extra ले crotch area का मैं बता रही हूं आपको और अगर आपका यह long मतलब medium है तो आप 2 inch extra ले और उसके बाद में large है तो 2.5 ले और extra large यहने की double XL है तो आप इसे 3 inch extra ले बहुत simple cutting है तो यह दिखे हैं हमने cut करके अलग कर लिये दोनों ही पला अब इसे हम stitch करेंगे तो stitch करने के लिए मेरा उल्टा कपड़ा है उल्टा कपड़ा है दोनों ही मैं बता देती हूं आपको अलग करके इस तरह से हमने इसे अलग-अलग कर लिया है अब दोनों ही फैब्रिक को हम इस तरह बिचाएंगे एक पहले हम जो हमारा एक पैर करेंगा उसे सीधा बिचाएंगे और अब उसके उपर हम दूसरा फैब्रिक जो हमारा उल्टा बिचाएंगे अच्छी तरह से आप इसे जमा ले दोनों से क्रौच की अच्छी तरह से मिला ले और से सिलाई से डबल सिलाई से अच्छी तरह स्टीच कर लीजे तो चरिया हम यहाँ पर स्टीच कर लेते आपको मैंने जो measurement बताय है उसमें कुछ भी extra नहीं छोडना है measurement में आपको half inch का margin भी मिल जाएंगा extra छोडने की जोड़ नहीं है बिल्कुल confidence से आप cutting कर सकते है जिस method से मैंने आपको बताए है और बहुत easy method है तो चलिए यहाँ पर डबल सिलाई लगाए हम ताकि यह सिलाई हमारी जो है उखड़ेना निकलेना अब दूसरे साइड का क्रोच लेंड जो है वहाँ से भी हम सिलाई लगाके इसे पैक कर लेंगे अपनी नेक्स वीडियो में मैं आपको दोनों साइड सिलाई वाले भी प्लाजो की कर्टिंग बताऊंगी और साथी साथी स्टिज भी बताऊंगी तो चलिए यहाँ पर हमारा आजो है दोनों क्रोच एरिया लगा तो हम इस तरह से इसे आपस में मिलाएंगे और इस तरह हम आपस में मिलाने के बाद में जो है इसे पैक कर लेंगे पेक करने का सबसे इजी और सबसे अच्छा मैथड यह कि आप क्रॉच एरिय से स्टार्ट करें ताकि नीचे में हमारा जो कपड़ा है कम ज्यादा भी हो तो उसमें कोई प्रॉब्लम ना आए क्रॉच एरिय के पास से आप स्टिच करने स्टार्ट करें सिलाई लगाते समय ध्यान दे कि दोनों पल्ले एक के उपर एक बराबर से जमे रहें अब हम सिलाई लगाने के बाद में इसे डबल वापस से लेकर आएंगे अभी तक करे अगर आप में चैनल को सबस्क्राइब नहीं किए तो प्लीज में चैनल को जरूर सबस्क्राइब कर दीजी और वीडियो अच्छा लगे और आपको समझ आए तो इसे लाइक भी जरूर कीजिए और अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कीजिए ताके हमारे वीडियो आपके दोस्तों तक या आपके कलिक्स तक पहुंच सके तो देखे मैंने याप पर जो क्रोच एरिय तक के सिलाई लगाई थी उसे दूसरे साइड भी लगा लिये और डबल सिलाई लगा कर यहाँ पर मैंने प्लाजो की जो है फिटिंग लगा ली है अब हमें नीचे की जो मोरी है उसे फोल्ड करने है एक इंच हमें फोल्ड करने है अगर आप एक इंच नहीं ज्यादा फोल्ड करना चाहते तो एक्स्ट्र का कपड़ा लगा कर पट्टी लगा के भी फोल्ड कर सकते है या इसमें आप कुछ अच्छे डिजाइन भी बना सकते है तो यहां पर मैं एक इंच का कपड़ा लगा के इस तरह से फोल्ड कर लूँगी डबल फोल्ड करेंगे ताके जो कपड़े के धागे वह बाहर ना दिखे तो दोनों ही पैचे यहां पर मैंने फोल्ड कर लिये हैं इस तरह से के यह दुखेंगे यहां पर मैंने बोनों पैचे हमारे मूरी तज़ार कर लिए फोल्ड करके अब हम यहां पर मैं पूरा राउंड में लगाऊंगी तो 26 इंच की मैं यहां पर एलास्टिक कट कर लिएू टेप की मदद से अब इसे हम लास्टिक को अच्छी तरह से दोनों एक पेक रखें डबल टीबल सिलाई लगाकर अच्छी तरह से पैक कर लिए बस अभी आपको इसे इलस्टिक को अटेज करना है मैं अपनी पिछली वीडियो में भी बता चुकी हूँ आपको एक बर और बता देते हूँ इलस्टिक का तरीका किस तरह में लगाना है तो यहां डबल करके हमें दूसरे साइड भी सेंटर मार्किंग कर लेनी है जो बैक के लिए हमें काम आएंगी बैक साइड का जो हमारा क्रोचरी है वहां तक के हमें चौक का जो निशान है वहां तक के लेकर जाना है तो इस तरह आप धीरे-धीरे खिशते रहें इलस्टिक को और हाँ फिंच का कपड़ा आप इस तरह फोल्ड करके लास्टिक को अटेज कर ले इस देखें मैंने एक सिलाई तो लगा लिए है अब हमें दूसरे साइड भी पैक करना है तो इसको एक बार और इलस्टिक जितनी बड़ी है हमारी जितनी चौड़ी है उसे उतना फोल्ड करेंगे यहां पर देड़ इंच की इलस्टिक है मेरी तो दो इंच कवर हो चुक है मेरा हाफ इंच पहले मैंने फोल्ड किया है और उसके बाद में 1.5 इंच मैंने पूरा इलस्टिक का फोल्ड किया है तो यहां पर दो इंच मेरा कवर हो गया है जो हमने एक्स्ट्रा छोड़ा तो उपर के लिए इसे भी आप इसी तरह से खीच-खीच के सिलाई लगाए कपड़े को खीच के सिलाई लगाए ताके एलस्टिक आपकी जगह पर ना रहा है वो थोड़ी फैल के निकले यह देखे मैंने दूसरी सिलाई भी लगा दीए अब हम एक कोर की साइड में सिलाई लगाएंगे कॉर्णर पे बहुत ही सिंपल और आसान तरीका है यह एलस्टिक लगाने का अब एक फिनिशिंग के लिए आप बीच में भी सिलाई लगा दीजिए ताके जो हमारे लस्टिक में थोड़ा बहुत भी फिनिशिंग कम रह गई है वो पूरी हो जाए तो यहाँ पर देख सकते हैं हमारा प्लाजो कितना इजी और कितना जल्दी इजी ली तैयार हो चुका है यह सबसे सिमपल तरीका है बहुत आसान तरीका है और भी तरीके से मैं आपको प्लाजो की कटिंग जरूर बताऊंगी आप मुझे कमेंट करके बता सकते है अगर आपकी और कोई रिक्वाइर्मेंट है तो आप मुझे बताईए मैं जरूर पूरी करूंगी और कोशिश करूँगी कि आपको easy method बता सकूँ तो please में चैनल को subscribe जरूर कीजिए Thank you so much